Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको इस वीडियो के थंबनेल से भी पता लग गया होगा कि इस वीडियो में मैं आपको वो 5 गलतियां बताने वाला हूं जो अगर आप यूट्यूब पर करेंगे या फिर करते हैं तो आपका जो चैनल है वो आप मोनेटाइज नहीं होगा। अगर आप उसे मोनेटाइजेशन के लिए भेजेंगे तो वो मोनेटाइज नहीं होगा। और इसमें जो पांचवी गलती है उसको आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं पहली गलती के बारे में। तो आप क्या करते हैं, जब भी कोई यूट्यूब वीडियो बनाते हैं उसके ऊपर आप जो थंबनेल लगाते हैं उस थंबनेल में आप बड़े-बड़े क्रिएटर्स, जो बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं उनकी फ़ोटो को यूज़ कर लेते हैं। आप सोचते हैं कि इससे आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ आ जाएंगे और उस पर व्यूज़ आ भी जाते हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि ये Misleading Metadata की कैटेगरी में आता है, जिससे आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा अगर आप इस गलती को करेंगे तो। तो आपको ये बात हमेशा ध्यान रखनी है, आपको किसी भी बड़े यूट्यूबर की फ़ोटो अपने थंबनेल पे नहीं लगानी है। अब बात करते हैं दूसरी गलती के बारे में। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपनी यूट्यूब वीडियो अपलोड करने जाते हैं तो आप वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे टैग्स डाल देते हैं, लेकिन आप वो टैग्स काफ़ी ज़्यादा डाल देते हैं, इतने ज़्यादा कि उसमें से कुछ टैग्स तो ऐसे भी होते हैं जो उस वीडियो से रिलेटेड ही नहीं होते, जो उसमें आपने सिखाया है, बताया है, उससे रिलेटेड वो टैग्स ही नहीं होते, तो वो भी Misleading Metadata की कैटेगरी में आता है। मतलब आप उससे भी मिसलीड कर रहे हैं, मतलब आप उसके बारे में बता ही नहीं रहे, लेकिन वो आप उन टैग्स को यूज़ कर रहे हैं, तो इससे भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। आपको ये गलती भी नहीं करनी है। अब बात करते हैं तीसरी गलती के बारे में। तो तीसरी गलती आप क्या करते हैं कि आप अपने जो वीडियोस हैं वो आप एक ही टाइटल पे काफ़ी सारी वीडियोस बना देते हैं। मतलब एक ही टॉपिक से रिलेटेड एक ही टॉपिक पे आप सेम सेम वीडियोस बनाते जाते हैं, तो यूट्यूब को ऐसा लगता है इसको सिर्फ व्यूज़ से मतलब है, वो भी Misleading Metadata की कैटेगरी में आता है। तो आपको सेम टाइटल्स पे वीडियो नहीं बनानी है, आपको अलग-अलग टॉपिक्स पे वीडियोस बनानी है। तो इस गलती को भी आपको ध्यान में रखना है। बात करते हैं चौथी गलती के बारे में। तो चौथी गलती आप ये करते हैं कि आप जैसे मान लीजिए आपने कोई वीडियो बनाई, उसमें आप बता कुछ और रहे हैं लेकिन आपने टाइटल में कुछ और डाल दिया, टैग्स में कुछ और डाल दिया, डिस्क्रिप्शन में कुछ और डाल दिया। मतलब आपने एक तरह से मिसलीड कर दिया ऑडियंस को कि आप बस उस पर वो क्लिक करके वीडियो को देखें, इसलिए आपने ये सब किया, थंबनेल कुछ और लगा दिया। तो आपको इस तरीके का मिसलीडिंग नहीं करनी है। आ, ये भी Misleading Metadata की कैटेगरी में आता है और इससे भी आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। अब बात करते हैं पांचवी गलती और आखिरी गलती के बारे में, जो आपको समझना सुधारना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
आप क्या करते हैं, अपनी कोई भी वीडियो डालते हैं तो उस वीडियो के टाइटल में आप किसी भी बड़े यूट्यूबर को मेंशन कर देते हैं, जबकि वीडियो में आप उसके बारे में कुछ भी नहीं बता रहे हैं, ना ही वो यूट्यूबर आपके साथ है उस वीडियो में। तो आपको इस तरह की मिसलीडिंग भी नहीं करनी है। ये भी misleading metadata की कैटेगरी में आता है कि आप किसी को भी अपनी वीडियो में मेंशन कर देते हैं लेकिन उससे रिलेटेड वो वीडियो है ही नहीं, ना ही आपने उसके बारे में कुछ बताया है, ना ही वो वीडियो के अंदर है। तो इस तरह का मिसलीडिंग आपको नहीं करनी है और ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन ही मेंशन लगा सकते हैं। तो इस चीज़, ये गलती आपको नहीं दोहरानी है, इसका ध्यान रखना है आपको। तो ये वो 5 गलतियां थी जो आपको अवॉइड करनी है अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। अगर आप इन गलतियों को करेंगे तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.